Hello guys, myself Bhagirath Giri और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं JavaScript का एक Program जो Palindrome स्ट्रिंग्स चेक कर सकता है। तो गाइस Palindrome स्ट्रिंग क्या होती है पहले आपको इस बारे में आइडिया दे दूं और फिर हमको इसको for loop का यूज करके इंप्लीमेंट करना है। और नेक्स्ट एक वीडियो के अंदर मैं आपको जो एरे के फंक्शन है उससे भी समझाने वाला हूं, तो ये वीडियो भी आप पूरा देखिएगा और नेक्स्ट वीडियो भी आप देखिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। Palindrome स्ट्रिंग्स क्या होती है गाइस? तो Palindrome स्ट्रिंग ऐसी स्ट्रिंग होती है जिसको आप रिवर्स में पढ़ो या चाहे फ्रंटवर्ड पढ़ो या बैकवर्ड पढ़ो, वो हमेशा सेम रहती है। जैसे डैड है उसमें डी ए डी आप आगे से पढ़ रहे हो या पीछे से पढ़ रहे हो, नथिंग मैटर्स, वो हमेशा सेम ही प्रोनाउंस होगी। या फिर आप बात करो मैडम की, तो मैडम भी इस तरीके से आप रिवर्स में पढ़ोगे तब भी madam as it is pronounce होगा और आप फ्रंटवर्ड पढ़ोगे तो भी एज इट इज प्रोनाउंस होगा। अब इस तरीके से हमारे हिंदी में भी काफी लेटर्स होते हैं, जैसे जहाज हुआ तो ये भी एक Palindrome स्ट्रिंग हो गई। ओके गाइस, तो इसको इंप्लीमेंट करना है हम लोगों को और यूज करना हमको for loop का। तो कैसे इंप्लीमेंट करेंगे हम लोग, तो चलते हैं यहाँ पर और ये मेरी index dot H T M L की फाइल है, इस फाइल में ही मुझे इंप्लीमेंट करना होगा पूरा पूरा। तो यहाँ स्क्रिप्ट टैग में मैं क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले यूजर से लेने वाला हूँ एक स्ट्रिंग। ओके, तो यूजर से एक स्ट्रिंग ली, तो मैंने वेरिएबल लिया स्ट्रिंग is equal to और डाला यहाँ पर प्रॉम्प्ट। प्रॉम्प्ट में यूजर क्या करे, एक स्ट्रिंग डाले, तो प्लीज एंटर अ स्ट्रिंग। हमने बोला यूजर को कि एक स्ट्रिंग डालो, ठीक है। तो यूजर एक स्ट्रिंग डाल देगा हमारे पास और ये जो स्ट्रिंग है ये स्ट्रिंग नाम के वेरिएबल में आ जाएगी। तो मैं आपको इसको कंसोल में डॉट लॉग भी करके दिखा दूंगा कि किस तरीके से ये आई है हमारे पास। तो कंसोल डॉट लॉग और स्ट्रिंग, और देखते हैं अभी यहाँ पर ओपन करता हूँ ब्राउजर पर और यहाँ पर ये पूछेगा यूजर को कि आप एक स्ट्रिंग डालो, ठीक है। तो मैंने कंसोल भी at the same time open कर लिया और मैं यहाँ पर डी ए डी लिख के डालता हूँ, तो आप देख रहे हो यहाँ पर डैड आ रहा है। अब इस डैड जो लिखा हुआ है उसको चेक करना है कि इज इट Palindrome और नॉट. ओके, तो इसको चेक करने के लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग सबसे पहले निकालेंगे कि स्ट्रिंग की लेंथ कितनी है। एक्चुअली गाइस Palindrome को चेक करने का लॉजिक समझा देता हूं मैं पहले आपको एक बार। आपको क्या करना है, स्ट्रिंग को दो हिस्सों में तोड़ना है, एग्जैक्ट बीच में से स्ट्रिंग को तोड़ना है, आगे वाला हिस्सा और पीछे वाला हिस्सा, इनको चेक करना है आपको। तो आगे वाला हिस्सा यानी एम जो है फर्स्ट पोजीशन पे और लास्ट पोजीशन पे होना चाहिए, ए जो है वो सेकंड पोजीशन पे और सेकंड लास्ट पोजीशन पे होना चाहिए, और क्योंकि बीच में से एग्जैक्टली टूटेगा तो बीच वाला हिस्सा जो है वो एज इट इज रह जाएगा। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे, स्ट्रिंग की लेंथ निकालेंगे। तो length is equal to string dot length, ये वाला आपका मेथड यूज होगा, स्ट्रिंग डॉट लेंथ। ओके, तो देख लेते हैं स्ट्रिंग डॉट लेंथ में हमारे पास कंसोल डॉट लॉग करके देखेंगे तो पता चल जाएगा कि क्या लेंथ आ रही है स्ट्रिंग की। और देखते हैं यहाँ पर रिफ्रेश, यूजर ने लिखा डैड और स्ट्रिंग की लेंथ है थ्री। अब आपको क्या करना है, loop चलाना है। तो loop चलाने के लिए आप एक फोर लिखोगे यहाँ पर, और loop आप शुरू किससे करोगे, तो loop की आप शुरुआत हमेशा कहाँ से करोगे, जीरो से करोगे, क्योंकि ये जो स्ट्रिंग है वो एक्चुअली एक टाइप का एरे है। ओके, स्ट्रिंग का मतलब क्या होता है, कंटिन्यूस एरे है, कैरेक्टर का कंटिन्यूस एरे है। तो एरे हमेशा जीरो की से स्टार्ट होता है, तो हमने किया जीरो। सो नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, तो हमें इस आई को यानी इस loop को कहाँ तक चलाना है, लेंथ डिवाइड बाई टू तक, यानी लेंथ के आधे तक चलाना है, और हर बार हम लोग इंक्रीमेंटेड चलाएंगे, इसको प्लस प्लस करते हुए चलाएंगे, तो ये loop चलेगा। और चलिए ठीक है, इधर मैं कंसोल में डॉट लॉग करके आपको दिखा देता हूँ कि कितनी बार ये loop चला है। तो कंसोल डॉट लॉग आई और मैं डैड लिखूंगा, और डैड की जो काउंटिंग होती है वो कितनी होती है, थ्री कैरेक्टर्स की। तो देखो दो बार ये loop चलेगा, जीरो और वन, यानी आगे से loop चला रहे हैं हम लोग, जीरो और वन, थ्री कैरेक्टर्स होते हैं, तो जीरो वन टू तक होगा ये। तो जीरो और वन दो बार ये loop चलेगा, और दो बार loop चलेगा तो हम लोग इसमें करवाएंगे चेकिंग। अब गाइस चेकिंग में हमको क्या करना है, तो हम यहाँ लगाएंगे इफ, और इफ में हम लगाएंगे ये जो स्ट्रिंग है, चलिए एक बार मैं इसको इस तरीके से दिखाता हूँ। मैं आपको कंसोल में डॉट लॉग कर दिया मैंने, और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ स्ट्रिंग, और स्ट्रिंग के एरे के अंदर आई मैंने पास कर दिया। इससे क्या होने वाला है गाइस, इससे ये जो स्ट्रिंग के अंदर हमारे पास जीरोथ की पर कौन सी वैल्यू है, फर्स्ट की पर कौन सी वैल्यू है, ये प्रिंट होने वाली। तो मैंने लिखा डैड, और आप देख रहे हो डी है, ए है। अगर मैं बड़ा कुछ लिखता हूँ, जैसे मैंने लिखा इधर मैडम, ओके, तो इधर हो गया मैडम, और अब देखोगे आप पहले कैरेक्टर पे जीरोथ की पर एम है, फिर ए है, फिर डी है। सो गाइस यही लॉजिक हमें इंप्लीमेंट करना है। दूसरा एक और लॉजिक हमें ये इंप्लीमेंट करना है कि हम कंसोल में डॉट लॉग तो चलाएंगे, बट हम ये चेक करेंगे अभी कि स्ट्रिंग आई तो ठीक है हमारे पास मिल रहा है, बट पीछे से कैरेक्टर्स कैसे निकाले जाएंगे। तो आप लिखोगे स्ट्रिंग। सो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें लिखना होगा L E N minus one minus I, यानी जो अभी आई चल रहा है वो, ताकि हम लोग पीछे से कैरेक्टर्स निकाल सकें। तो देखते हैं एक बार, यहाँ पर मैं लिखता हूँ टेस्टिंग, और अब आप देखोगे तो पीछे से कैरेक्टर्स निकल के आ गए। I N G जो लास्ट थ्री कैरेक्टर्स हैं वो निकल कर आ गए। अगर मैं लिखता हूँ डेड तो पीछे से तीन कैरेक्टर्स आए हैं, डी और ए। अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पर मैडम तो आप देख रहे हो पीछे से तीन कैरेक्टर्स आए। यही लॉजिक तो हमें चाहिए था। हमने अगर आगे से जब कैरेक्टर्स देखे तब भी आ रहे थे सेम, और पीछे से भी आ रहे थे। ठीक है, मैंने यहाँ लिखा मैडम, तो आप दिख रहे हो एम आ रहा है, एम आ रहा है, यानी ये दोनों मैच हो रहे हैं। ठीक है, फिर ए आ रहा है, ए आ रहा है, मैच हो रहा है, डी आ रहा है, डी आ रहा है, मैच हो रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें सिंपली यहाँ पर ये लॉजिक लगाना है कि अगर ये मैच होते हैं, ठीक है, अगर ये मैच होते हैं तब तो ठीक है, बट अगर ये इन केस मैच नहीं होते हैं तब हमें बोल देना है कि ये Palindrome स्ट्रिंग नहीं हो सकती। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, अगर ये दोनों नॉट इक्वल्स टू आता है, कभी भी एक बार भी loop के चलते चलते नॉट इक्वल्स टू आता है, तो यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे, हम लोग करवा देंगे कंसोल में डॉट लॉग, और कंसोल लॉग में हम बोल देंगे कि ये एक Palindrome स्ट्रिंग नहीं हो सकती। ओके गाइस, तो ये हो गया it is not a palindrome string. Okay, तो ये Palindrome स्ट्रिंग नहीं हो सकती, हमने यूजर को ये बोल दिया। ठीक है, तो यूजर यहाँ पर अपनी वैल्यूज डालेगा और चेक करेगा, और अगर Palindrome स्ट्रिंग होती है तो हम लोग क्या करेंगे, इधर लास्ट में कंसोल डॉट लॉग में, या फिर चलिए यहाँ पर एक वेरिएबल बना देते हैं, ताकि क्योंकि कंसोल डॉट लॉग तो हमें दो बार करवाना होगा, वेरिएबल एमएसजी, और मैसेज ये हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया हमारा एक मैसेज। हम लोग क्या मान के चलते हैं, पहले से हम लोग एक मैसेज नाम का वेरिएबल बनाकर चलेंगे जिसके अंदर हम लोग लिखेंगे कि ये Palindrome स्ट्रिंग है। मतलब मैं पहले से मान के चल रहा हूँ कि ये Palindrome स्ट्रिंग होगी, बट बाद में अगर यहाँ पर कोई कंडीशन ऐसी हो जाती है कि ये Palindrome स्ट्रिंग नहीं हो, तब ये क्या बोल देगा, it is not a palindrome string. But मैंने पहले से मान के चला है कि it is a palindrome string, मतलब मैं मान के चलता हूँ कि ये Palindrome स्ट्रिंग है, मैंने वेरिएबल के अंदर पहले से इनिशियलाइज करवा रखा है, बट इस कंडीशन की चेकिंग के दौरान अगर कहीं पर ये कंडीशन फॉल्स हुई तब ये मैसेज वाला जो वेरिएबल है वो अपडेट हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। और हम लोग क्या करेंगे, कंसोल में डॉट लॉग करवा देंगे और यहाँ पर हम लोग कर देंगे जो स्ट्रिंग यूजर ने डाली थी तो डॉलर, और ये हो जाएगा आपका करली ब्रैकेट स्ट्रिंग इज, और फिर आप यहाँ पर लगा दो या फिर इधर ऐसे कॉलन लगाकर मैं लगा देता हूँ डॉलर, फिर करली ब्रैकेट्स और एमएसजी, तो जो भी मैसेज होगा वो यहाँ पर यूजर को दिख जाएगा। देखते हैं एक बार इसको, मैंने लिखा डैड, तो dad is a palindrome, okay ठीक है। मैंने लिखा यहाँ पर मैडम, तो ये दिखाते हैं क्या कर रहा है, madam is a palindrome, okay. और अगर मैं कुछ और लिखता हूँ, जैसे मैंने लिखा टेस्टिंग, तो it is not a palindrome, okay. इसका मतलब क्या हो रहा है कि ये इस कंडीशन में टेस्टिंग के केस में ही आया, मैडम और डैड के केस में इधर नहीं आया था। सो आई होप गाइस ये कंसेप्ट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको जो हमारे प्री डिफाइंड फंक्शंस है, जो इनबिल्ट मेथड्स हैं, उनके थ्रू समझाने वाला हूँ using array. That's it for this video, thank you so much for watching.